बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Exercise 7.2 question number 6. In a town 35 percentage of 15,000 voters did not cast vote in an election. How many people cast vote? अब हम सॉल्व करते हैं question number 6 और question number 6 में बताया हुआ है एक कस्बे में 15,000 वोटर में से 35% वोटर्स ने वोट कास्ट नहीं किया था इलेक्शन के दौरान। अब हमने यहाँ पे कैलकुलेट करना है कि कितने लोगों ने, how many peoples cast vote, कितने लोगों ने वोट कास्ट किया, यानी कि वोट इलेक्शन में उन्होंने दिया। अब हम सॉल्व करते हैं question number 6। Question number 6 solution. सबसे पहले यहाँ पे हम राइट करेंगे टोटल वोटर्स। टोटल कितनी तादाद है वोटर्स की, इज़ इक्वल 15,000। अब हम यहाँ पे राइट करेंगे परसेंटेज डिड नॉट कास्ट, कि कितनी परसेंटेज थी जिन्होंने वोट कास्ट नहीं किया। Percentage did not cast is equal 35%। 35% वो परसेंटेज है जिन्होंने वोट कास्ट नहीं किया। Number of voters did not cast. अब हम यहाँ पे कैलकुलेट करेंगे 15,000 का 35 परसेंटेज। यहाँ पे हम राइट करेंगे 15,000 multiply 35 percentage, 15,000 multiply 35 divided by percentage का 100 राइट करेंगे। यहाँ पे इन डबल ज़ीरो को इन डबल ज़ीरो के साथ कैंसिल करेंगे। 150 को मल्टीप्लाई करेंगे 35 के साथ। 150 मल्टीप्लाई 35 इज़ इक्वल 5250। वो नंबर्स हैं वोटर्स का जिन्होंने वोट कास्ट नहीं किया। यहाँ पे हम राइट करेंगे number of people who cast the vote. यहाँ पे कैलकुलेट करने के बाद पता चल गया कि ये वो तादाद है वोटर्स की जिन्होंने वोट कास्ट नहीं किया। अब हम यहाँ पे कैलकुलेट करेंगे कि बाकी कितने वोटर्स हैं जिन्होंने वोट कास्ट किया। यहाँ पे हम राइट करेंगे 15,000 माइनस 5250। टोटल वोटर में से 5250 वोटर्स ने वोट कास्ट नहीं किया। 15,000 में से माइनस करेंगे 5250, तो यहाँ पे हमने वैल्यू कैलकुलेट की 9,750 वोटर्स ने वोट कास्ट किया। ये वो तादाद है जिन्होंने वोट कास्ट नहीं किया था। परसेंटेज कैलकुलेट करने के बाद जो हमने फाइंड आउट की, अगर हम टोटल वोटर में से इस वैल्यू को माइनस करेंगे तो हमारे पास वैल्यू आएगी 9,750। ये वो वोटर्स हैं जिन्होंने वोट कास्ट किया था। Question number 7, in a test match Shoaib Malik made 134 runs in a first innings and 41 runs in the second innings. Find the percentage of Shoaib's score if total score in both innings of Pakistan was 500 runs. Question number 7 में बताया हुआ है कि एक टेस्ट मैच में शोएब मलिक ने फर्स्ट इनिंग में जो रन्स लिए हैं वो है 134, सेकंड इनिंग में उसने रन्स लिए हैं 41। अब हमने यहाँ पे परसेंटेज फाइंड आउट करनी है शोएब के स्कोर की। अगर टोटल स्कोर बोथ इनिंग्स में पाकिस्तान के जो रन्स थे 500, अब हम उसमें शोएब के स्कोर की परसेंटेज कैलकुलेट करेंगे। अब हम सॉल्व करते हैं question number 7। Question number 7 solution, यहाँ पे हम राइट करेंगे score of first inning is equal 134। अब हम यहाँ पे राइट करेंगे score of second innings is equal 41। Total score, अब हम यहाँ पे टोटल करेंगे स्कोर को 134 यहाँ पे राइट करेंगे प्लस 41 राइट करेंगे, 134 में प्लस करेंगे 41 तो यहाँ पे वैल्यू आएगी 175। अब हम यहाँ पे राइट करेंगे टोटल स्कोर ऑफ पाकिस्तान जो कि स्टेटमेंट में गिवन है 500। अब हम यहाँ पे राइट करेंगे परसेंटेज ऑफ शोएब्स स्कोर। अब हम यहाँ पे कैलकुलेट करेंगे। यहाँ पे अभी हमने टोटल स्कोर फाइंड आउट किया 175, यहाँ पे हम राइट करेंगे 175 divided by total score of Pakistan multiply percentage का 100। यहाँ पे हम ज़ीरो को ज़ीरो के साथ ऑफ करेंगे, फाइव वन द फाइव, फाइव थ्री द फिफ्टीन, फाइव फाइव द twenty five. Remaining value is thirty five, thirty five percentage, thirty five percentage ये परसेंटेज है शोएब्स के स्कोर का। It is answer. Question number 8, Farooq paid 25% of salary as a house rent and 50% of salary for other expenses. Find the remaining amount if his salary is rupees 8000. Question number 8 में बताया हुआ है कि फ़ारूक अपनी सैलरी में से 25% हाउस रेंट पे करता है और उसके बाकी के अखराजात उसकी सैलरी के 50% हैं। अब हमने यहाँ पे फाइंड आउट करना है कि उसकी टोटल सैलरी में से, ये उसकी टोटल सैलरी है, उसमें से हाउस रेंट पे करने के बाद और बाकी अखराजात अदा करने के बाद उसके पास बाकी कितनी अमाउंट बचती है। अब हम सॉल्व करते हैं question number 8। Question number 8 solution. सबसे पहले यहाँ पे हम राइट करेंगे total salary. Total salary is equal rupees 8000। Farooq की टोटल सैलरी है 8000। यहाँ पे हम राइट करेंगे हाउस रेंट। हाउस रेंट वो पे करता है अपनी सैलरी में से 25%। 25% ऑफ 8000 यानी कि टोटल सैलरी का वो 25% हाउस रेंट घर का किराया अदा करता है। अब हम यहाँ पे इसकी कैलकुलेशन करेंगे। यहाँ पे राइट करेंगे 25 डिवाइड बाई 100, परसेंटेज का 100 राइट करेंगे, मल्टीप्लाई 8000। यहाँ पे ये डबल ज़ीरो इस डबल ज़ीरो के साथ कैंसिल हो जाएगा। Remaining value is 25 and 80। 25 को मल्टीप्लाई करेंगे 80 के साथ, 25 मल्टीप्लाई 80, 25 को मल्टीप्लाई करेंगे 80 के साथ, हमारे पास यहाँ पे वैल्यू आएगी रुपीज़ 2000। 2000 फ़ारूक अपनी सैलरी का हाउस रेंट पे करता है। अब हम यहाँ पे नेक्स्ट कैलकुलेट करेंगे other expenses. Other expenses equal 50 percentage of 8000। अब हम यहाँ पे अदर एक्सपेंसेस उसके बाकी के अखराजात कैलकुलेट करेंगे। यहाँ पे राइट करेंगे 50 परसेंटेज का 100 राइट करेंगे, मल्टीप्लाई 8000। यहाँ से ये डबल ज़ीरो इस डबल ज़ीरो के साथ कैंसिल हो जाएंगे। रिमेनिंग हमारे पास यहाँ पे वैल्यू होगी 50 एंड 80। 50 को मल्टीप्लाई करेंगे 80 के साथ, रुपीज़ 4000। 4000 उसके बाकी के अखराजात हैं। पहले हमने हाउस रेंट कैलकुलेट किया, अब हमने अदर एक्सपेंसेस भी यहाँ पे कैलकुलेट कर लिए। यहाँ पे राइट करेंगे टोटल एक्सपेंसेस। हम यहाँ पे कैलकुलेट करेंगे फारूक के टोटल एक्सपेंसेस यानी कि हाउस रेंट और अदर एक्सपेंसेस को यहाँ पे ऐड करेंगे। Total expenses is equal 2000, ये हाउस रेंट है जो पहले हम कैलकुलेट कर चुके हैं, प्लस 4000 ये अदर एक्सपेंसेस हैं। 2000 में 4000 ऐड करेंगे, यहाँ पे वैल्यू आएगी 6000। ये फारूक के टोटल एक्सपेंसेस हैं। अब यहाँ पे हम राइट करेंगे रिमेनिंग अमाउंट। अब यहाँ पे हमने कैलकुलेट कर लिए फ़ारूक के टोटल एक्सपेंसेस वो पे करता है अपनी सैलरी में से। अब हम यहाँ पे कैलकुलेट करेंगे रिमेनिंग अमाउंट। 8000 माइनस टोटल एक्सपेंसेस को हम माइनस करेंगे, सैलरी में से टोटल एक्सपेंसेस को हम माइनस करेंगे, रुपीज़ 2000। ये रिमेनिंग अमाउंट बचती है फ़ारूक के पास तमाम अखराजात पे करने के बाद। It is answer. Question number 9, Shakeel had rupees 7500, he paid a debt of rupees 1500. Find the percentage of the remaining amount. Question number 9 में बताया हुआ है कि शकील के पास हैं रुपीज़ 7500, उसने अदा किया है कर्ज़ा 1500, 1500 उसने कर्ज़ा अदा कर लिया। अब हमने यहाँ पे परसेंटेज फाइंड आउट करनी है बाकी अमाउंट की। अब हम सॉल्व करते हैं question number 9। Question number 9 solution. यहाँ पे सबसे पहले हम राइट करेंगे टोटल अमाउंट। शकील के पास टोटल अमाउंट है रुपीज़ 7500। डेट कर्ज़ा जो वो अदा करता है, डेट इज़ इक्वल रुपीज़ 1500। अब हम यहाँ पे कैलकुलेट करेंगे remaining amount. Remaining amount is equal 7500 में से माइनस करेंगे 1500, टोटल अमाउंट में से हम डेट को माइनस करेंगे, इज़ इक्वल 6000। यहाँ पे बाकी जो अमाउंट शकील के पास बचती है कर्ज़ा अदा करने के बाद रुपीज़ 6000। अब हम यहाँ पे राइट करेंगे परसेंटेज ऑफ रिमेनिंग अमाउंट। ये वो रिक्वायरमेंट है जो हमने फाइंड आउट करनी है। अब हम ये रिमेनिंग जो अमाउंट हमने अभी कैलकुलेट की इस पे परसेंटेज फाइंड आउट करेंगे। यहाँ पे राइट करेंगे 6000 रिमेनिंग अमाउंट, डिवाइड करेंगे टोटल अमाउंट पे 7500 मल्टीप्लाई 100 परसेंटेज का। अब हम यहाँ पे ये डबल ज़ीरो इस डबल ज़ीरो के साथ कैंसिल करेंगे। रिमेनिंग वैल्यू इज़ 6000।
divided by 75. 6000 को डिवाइड करेंगे 75 पे, 6000 को डिवाइड करेंगे 75 पे, 75 एट द 600, 600 में से माइनस करेंगे 600, रिमाइंडर इज़ 0 और यहाँ से ये 0 यहाँ पे हम राइट करेंगे। Eighty, eighty percentage, eighty percentage it is answer. Question number 10, Noor spends rupees 1440 out of rupees 2000 and save the remaining. Find the percentage of his savings. Question number 10 में बताया हुआ है कि नूर खर्च कर रही है 1440 रुपीज़ 2000 रुपीज़ में से और बाकी की अमाउंट सेव कर रही है। अब हमने परसेंटेज फाइंड आउट करना है इसकी सेविंग पे। अब हम सोल्व करते हैं question number 10। Question number 10 solution. यहाँ पे सबसे पहले हम राइट करेंगे total amount is equal rupees 2000। Next अब हम यहाँ पे राइट करेंगे she spends amount is equal rupees 1440। Noreen के पास टोटल अमाउंट है 2000 और वो खर्च कर रही है 1440। अब हम यहाँ पे राइट करेंगे रिमेनिंग अमाउंट। रिमेनिंग अमाउंट उसके पास बचती है 2000 माइनस 1440 रुपीज़, रुपीज़ 560 उसके पास बाकी अमाउंट बचती है। अब हम यहाँ पे परसेंटेज फाइंड आउट करेंगे रिमेनिंग अमाउंट पे। रिमेनिंग अमाउंट पे हम परसेंटेज फाइंड आउट करेंगे। यहाँ पे राइट करेंगे 560 रिमेनिंग अमाउंट, अभी हमने ये कैलकुलेट की और इसे डिवाइड करेंगे टोटल अमाउंट पे। 2000 मल्टीप्लाई, यहाँ पे हम मल्टीप्लाई करेंगे 100 के साथ परसेंटेज फाइंड आउट करने के लिए। यहाँ पे ये डबल ज़ीरो इन ज़ीरो के साथ ऑफ हो जाएंगे, यहाँ से ये ज़ीरो इस ज़ीरो के साथ ऑफ हो जाएगा। Remaining value is 56 divide by 2। अब हम यहाँ पे 56 को और 2 को डिवाइड करेंगे 2 के टेबल पे। 2 वन द टू, टू टू द फोर, टू एट द सिक्सटीन। 28 percentage it is answer.